कि आपको स्टूडेंट्स पेरादसमलो एक नेस्टे क्वेश्चन क्वेश्चन नमबर सिक्स इसमें को एक कैप्सूल दिया हुआ है कैप्सूल आप जानते हैं जो दवा की रूप में लिजाती है उसका चित्र आपके किताब में दिया हुआ है और उसकी लंबाई और उसका ब्यास आपको दिया हुआ है किस प्रकार से है यहां पर हम देखते हैं यहीं कैप्सूल है कि जो आपको किताब में चित्र दिया हुआ है इसके दोनों तरफ गोलाई होती है आप जानते हैं दोनों तरफ गोलाई होती है तो यह किस परकार की आक्रति यहाँ पर बने कि यह आपको सोचना पड़ेगा तो इसके दोनों तरफ अर्ध गोले के आकार में ये कैप्सूल होता है तो यह आपको यहां पर सोचना है कि इसका जो दोनों सिरे हैं वो अर्ध गोले के आकार में और बीच में इस बेलन है तो इसका आपको निकालना है इस पूरे कैपसूल का वाक्र प्रिस्टी सेत्रफल या पूरे कैपसूल का प्रिस्टी सेत्रफल क्या होगा दो अर्ध गोले का चेत्रफल प्लस बीच में यह हिस्सा क्या है बेलन है तो बेलन का वक्र प्रिस्ट है सिर्फ वक्र प्रिस्टी चेत्रफल जो भी ठोस बनता है उसमें जो भी चीज़े को दिख़ाई देती है उन सब का चेत्रफल आपको जोड़ना होता है तो पूरे ठोस प्रिस्टी जोब Qan या कोई आक्रति होगी उस आक्रती में विशार आपको दिखाई दे रहें उनसे सब का उतना ऐना तो पूरे ठोष का ओइंच के ना जो दिया और बीच में यहकृपिbasis आपको वकर प्स्ट दिखाई दे रहा है तो यह वकर ये बिसंट का शेतरपर पर हमने जोड़ दिया रद्दगोले का शेतरपर आप जानते हैं 2π.R होता है और बेल का 2π.R ह होता है अब यहां पर जो हमको लंबाइय दी हुई है वो यहां से लेकर यहां तक पूरी लंबाई 14 cm, और व्यास हमको दिया है, यह पूरा व्यास 5 mm, सेंटीमेटर में नहीं, मिलिमेटर दिया हुआ है, तो कि छोटा होता है बहुत, तो मिलिमेटर में लंबाई यां दिय हुई है, तो यह 1 mm है, तो इसका जो आधा हो जाएगा, वो त्रिज्य हो जायेगी इसकी यहां पर जो अर्ध गोला है पांच बट्टेड दो तो त्रिज्या पांच बट्टे दो हो प्लस दो गुणा, बाइस बट्टे साथ गुणा, पांच बट्टे दो गुणा, अब यहां पर जो बेलन की उचाई होगी, वो इतनी होगी, यहां से पांच बट्टे दो कम होगी, यह भी त्रिज्या होगी, यह भी त्रिज्या होगी, यह जो त्रिज्या हैं, यह परावर ह जाएगी 9 यहां पर हमने लिखा तो इन सब का कैलकुलेट करने के बाद जो आंसर होगा 920 mm2 यह आंसर आपको प्राप्त होगा अब हम यहां पर करते हैं 7 यहां पर हमारे पास एक तंबू है तंबू कैन्वस से बना हुआ है मतलब एक कपड़ा जिस से तंबू बनाते हैं उस पूरे का आपको छेतरफल निकालना है तो वो तंबू किस आकार का दिया हुआ है नीचे आपके पास जो दिया हुआ है वो है बेलन और उपर दिया है उसका आकार संकू तो कुल मिला कि यह तंबू है जहां जहां कपड़ा लगा हुआ है तो जहां भी कपड़ा लगा होगा उस पूरे का छेतरफल हम निकालेंगे तो हमको इस पूरे तंबू का छेतरफल जो होगा वो क्या होगा क्या क्या यहां पर आपको दिखाई दे रहा है एक उपर दिखाई दे रहा है अगर वो तंबू होता तो एक इस प्रकार से जो संकु है तो संकु का सिर्फ वाक्रप्रिस्ट यहां पर कपड़ा नहीं होगा वो पुरा खोगला होगा अंदर से संकुका वख्रप्स्ट सेत्रफञ प्लस नीचे यहां भी कपड़ा नहीं है यह जमीन नीचे तो सिर्फ वख्रप्स्ट बेलन का वख्रप्स्ट शेत्रफल यह हम आको निकालना बेंगे, तो यहां पर जो लंबाई यह अंको दिवी है, एक तो ती कि जो उंचाई है L, यह हमको दिया हुआ है, निकालनाह नहीं है और यह हमें चार दिया हुआ है, यहां से लेकर ब्याज 4 – 2 – 1 lighter आपको दिया हुआ है और जो उंचाई है बूट 2.1 मीटर आपको दीवी तो ये करने के बाद ये लंबाईया हमको दीवी है अब हम यहाँ पर फार्मुरा लेखें संकु का वक्रपिस्टी सेत्रपल आप जानते हैं पाई आर एल और बेलन का वक्रपिस्टी सेत्रपल 2 पाई आर एच वैल्यू जिसमां हम रह देंगे वक्रपिस्टी ही यहाँ पर हमको निकालना है क्योंकि कपड़ा जो लगा हुआ है वो सिर्फ वक्रपिस्टी में लगा हुआ है यहाँ भी नहीं लगा है यहाँ भी नहीं लगा है तो संकु का वक्रपिस्टी सेत्रपल कितना होगा पाई आर एल होगा पाई कमान 22 बटे सा आर कितना होगा यह ब्यास अगर 4 है तो आर 2 मीटर हो जाएगा और तिछी उंचाई आपको दी हुई है यह भी 2 मीटर होगा 2.8 दो गुणा 22.7 आर यहाँ पर दिया हुआ है चार अगर ब्यास है तो आर यहाँ पर पेलन का 2 उंचाई 2.8 तो यह सारी वैल्यू हमने रख ली आपको इसको कैल्कुलेट करना है और यह वैल्यू आपको निकाल लेनी है और यह वैल्यू आएगी इसको बनाने में लागत आपको निकालनी है तो 44 गुणा 500 जब हम इसको मंटिट्लाइ करेंगे तो यह हो जाएगा चार पंचे बीच चार पंचे बीच दो बाईस और दो जीरो और हो जाएंगे इतने इतने रूपिये इसमें इसकी लागत आएगी तो यह तो क्वेश्चिन नंबर एट अब हम देखते हैं इसमें हमको एक बेलन दिया हुआ है उस बेलन के बेलन से एक संकू को काट के बाहर निकाल दिया गया है यह बाहर निकाल दिया गया है तो यह गड़ा यहाँ पर बन जाएगा संकू के आकार का एक गड़ा बन जाएगा और यह लकड़ी यहाँ पर बची हुई रहेगी यह इतना और यह नीचे यह लकड़ी बची होगी य और इसमें से एक संकुको काट के जो बहार निकाल दिया गया इसके बाद के अंदर देखेंगे तो यह संकुआकार इस प्रकार से गोल वक्रुस्त हम को यह दिखाई देगा यह कुझ जो भी चीज़ चीज़ें को इसमें दिखाई देरी मैं इन सब निकालने के लिए सबसे पहले इसमें देखिए कौन-कौन से चीज आपको इसमें कौन-कौन सी जगह आपको दिखाई दे रही है जो है वहाँ एक तो हमको पूरे का पूरा बाहर से बेलन दिखाई देगा तो बेलन का वाक्रप्रिस्टी शेतरफल आपको दिखाई दे रहा है प्लस नीचे बृत्ति आधार का चेतरफल आपको निकालना पड़ेगा जो बेलन का आधार है रोटी के आकार का उसका शेतरफल प्लस जो आप इसमें संकु काटके निकालने के बाद जो गड़ा बना हुआ है वो भी संकु आकार है तो चारह तरफ वो संकु का वक्रपिस्टी शेतरफल यह आपको दिखाई देगा उसमें उपर से देखेंगे आप तो कुल मिला के तीन चीज़े हैं इन सब का आपको फार्मुला लिखके जोड़ देना है वेलन का वक्रपिस्टी शेतरफल तू पाई आर एच प्लस आधार जो बृत्त के आकार का होत और पाई आर और अब यहां पर जो हमको लम्बाईया भी हैं में पूरे बेलन की पूंचाई दो दसमलाव चार सेंटीमीटर दी हुए और बेलन का व्यास आपको दिया हुआ है इसमें एक दसमलाव कि चार सेंटीमीटर तो इस तरीके से आप बेलंग का अगर व्यास दिया है तो इसकी त्रिज्या 1.4 बट्टे 2 हो जाएगी 1.4 बट्टे 2 यानि की 1.7 और उंचाई आपके पास है 2.4 सेंटिमीटर तो यह value हमको यहां रखनी है पर यहां आपको यह चीज़ दिखाए दे लिए L इस L को आपको अलग से निकालना पड़ेगा यह निकालने के लिए L बराबर R का वर्ग धन H का वर्ग यह सूत्र हमेंसा याद रखिए आर हमारे पास यहां पर हमने देखो ब्यास हमको दिया एक दसमलो चार तो इसका आधा हो जाएगा दसमलो साथ और उंचाई आपको दी हुई है 2.4 इसका भी वर्ग कर लेंगे तो यह value आजाएगी 625 इस प्रकार से 6.25 तो यह value आजाएगी 2.5 सेंटिमीटर तो यह value एल हमको यहां रखनी पड़ेगी तो यह value हम यहां रख लेते हैं तो दो गुणा 22 बट्टे साथ गुणा आर हमारे पास है दो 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 चार वही 22 बट्टे साथ आर का वर्ग आर दो दो साथ का वर्ग प्लस पाई 22 बट्टे साथ गुणा आर हमारे पास यहां भी वही होगा गुणा भाग करना है और यह गुणा भाग करने के बाद जो वैलियो आएगी वह आएगी सत्रा दसमलो च्छे सेंटीमीटर का वर्ग यह कैलकुलेशन आपको खुद करना पड़ेगा मैं करना हूंगा तो बहुत बढ़ा हो जाएगा वीडियो तो इसको आप खुद करिए सत्रा दसमलो च्छे सेंटीमीटर वर्ग इसका आंसर प्राप्त प्राप्त है तो इस्टो टेंट क्वेशन नमबर नाइंग देखिए यहाँ पर अमें बेलन दिया है बेलन के दोनों सिरों को खोद के यहाँ पर दो अर्दगोले बाहर निकाले गए हैं एक अर्दगोला य प्रिस्टी सेत्रफल निकालेंगे तो वह क्या होगा वह होगा दो गुणा अर्दगोले का कि वक्र प्रिस्टी सेत्रफल प्लस बेलन का वक्र प्रिस्टी चेत्र फर्ग इन दोनों को आपको जोड़ लेना है दो गुणा अर्ध गोले का वक्रपिस्टी चेत्र पाई आर वर्ग दो टू पाई आर वर्ग प्लस बेलन का टू पाई आर एच तो यह वैलू ही हम रखेंगे सब्सक्राइब करेंगे 374 सेंटीमीटर का वर्ग यह अंसर आएगा तो इस तरीके से सवाल को करनेंगे